नमस्कार, मैं shambhukuma singh और आप देख रहे हैं National Dastak. इस देश में क्या स्थिति है आप कल्पना नहीं कर सकते। यू, यूपी में इंसेफ्लाइटिस से, बुखार से बच्चे तड़प तड़प कर मर रहे हैं, लेकिन इस देश की MEDIA जो है वो आपको अब्बा जान, अम्मी जान, हिंदू मुसलमान, भारत pakistan में दिखा रहा है। सोचिए, मैं एक क्या इसकी वजह जाति है, इस पर बात करूंगा। आज मुस्लिम समाज पर एक बातचीत करूंगा कि क्या मुसलमान, मुस्लिम समाज के जो अशरफ मुसलमान खासकर MEDIA में हैं, क्या वो भी अपने समाज के दुश्मन हैं और वो कैसे खेल रहे हैं, इस पर ही बात करूंगा। और तमाम बड़ी खबरें, तमिलनाडु के मुख्यमंत्री स्टालिन ने नीट से अपने आप को हटा लिया और वहां के बच्चों को राज्य टेन प्लस टू के नंबर पर मेडिकल कॉलेज में दाखिला होगा। लेकिन सबसे पहले बात आज मुस्लिम पत्रकारों की। जी न्यूज आप सब लोग जानते हैं, जी न्यूज सुधीर चौधरी वाला और जो, अ, सुभाष चंद्रा वाला, वो एक ZEE SALAM चैनल चलाता है। वहाँ मुसलमान एंकर होता है और कुछ उर्दू में भी लिखा आता है और मुसलमानों के खिलाफ अखिलेश, मायावती, इन तमाम मुसलमानों को तोड़ने की बड़ी कोशिश होती है। आप सोचिए, और मुसलमान उसको बड़े चाव से देखते हैं। आप सोचिए, एनडीटीवी में शारिक खान है, रोमाना है एबीपी में, रूबिका है एबीपी में, तमाम चैनलों में एक दो मुस्लिम चेहरे हैं जो एंकरिंग करते हैं। सईद अंसारी है आज तक में। क्या ये आपकी आवाज़ उठाता होगा? आप कल्पना कीजिए, जब 131 एस सी एस टी के, ओबीसी के एमपी, 200 एमपी संसद में बीजेपी में रहकर अपना समाज के अधिकार की बात नहीं करते हैं, तो प्राइवेट नौकरी करने वाले ये लोग क्या मुस्लिम समाज की रिप्रेजेंटेशन करते हैं? मैं फिर कह रहा हूं, तमाम मुस्लिम पत्रकार जो इन MEDIA हाउसेस में नौकरी कर रहे हैं वो सिर्फ अपनी रोजी रोटी चला रहे हैं, वो भी डर से। मुस्लिम समाज को अपने social media को मजबूत करना होगा, जो वो कर भी रहे हैं। मिल्लत टाइम्स, तरहान, यहाँ, the nation, Raza Sarafi, Dhakar Khabar, the live TV, ये तमाम यूट्यूब चैनल है जो आपके पत्रकार और आपके हक अधिकार की बात कर रहे हैं। ये ठीक वैसे ही है जैसे बीफ एक्सपोर्ट करने वाली तमाम बड़ी कंपनियां यहाँ सवर्णों की है, जिसे आप हिंदू कह रहे हैं ना, दरअसल वो सवर्ण लोग हैं। जाति से पहचानिए, इस देश में जाति जरूरी है। वो सब के सब जनरल कैटेगरी के सवर्ण लोग हैं और वो मुस्लिम नाम से बीफ एक्सपोर्ट करते हैं ताकि उनका नाम खराब ना हो और बाहर बढ़िया बिके। मुसलमानों को लामबंद कर दिया गया कि मुसलमान सिर्फ बिरयानी ही खाता है, वो साग सब्जी खाता ही नहीं है। ये सब कुछ किया गया है MEDIA के चैनल के जरिए, आपको बदनाम किया गया है। और सुनिए, आपके जो पत्रकार हैं इन चैनलों में, उनको जानबूझकर तनख्वाह देकर रखा जाता है, जैसे कुछ मौलानाओं को पैसा देकर मुसलमानों को पिछड़ा, कर्मकांडी, कट्टर घोषित किया जाता है, ऐसे ही इन एंकरों को रख के मुस्लिम समाज के लोगों को ही बदनाम किया जाता है। मैं फिर कह रहा हूँ, ये सिर्फ और सिर्फ अपनी नौकरी कर रहे हैं, नौकरी बचा रहे हैं, चाहे वो ZEE SALAM हो, चाहे कोई भी आदमी, जो भी कॉरपोरेट हाउस का जो, जो मुस्लिम नाम से चैनल्स हैं। सोचिए, जो सुधीर चौधरी दिन भर आपके खिलाफ जहर बोता है, उसी का दूसरा चैनल आपका, आपकी बात करने का दावा करता है। बस कुछ मुस्लिम पत्रकार रख लो, जैसे मैं नेशनल दस्तक में कुछ सवर्ण पत्रकार रख लूँ और उससे सवर्णों को गाली दिलवाऊं, ये होता है आइडिया इन लोगों का। तो समझिए, इसलिए मैं कह रहा हूँ आपको social media मजबूत करना होगा, मुस्लिम समाज के हक अधिकार की बात करनी होगी, आरक्षण में नब्बे परसेंट मुसलमान आते हैं उनकी बात करनी होगी। मुझे तो लगता है कि कहीं दस परसेंट जो अशरफ मुसलमान हैं, क्या वो भी नब्बे परसेंट जैसे हिंदू के नाम पर S C S T O B C का वोट लेती है सवर्ण समाज, लेकिन वही सवर्ण समाज S C S T O B C के आरक्षण का विरोध करती है। क्या मुसलमानों में भी नब्बे परसेंट जो मुसलमान ओबीसी में उनका अशरफ मुसलमान विरोध करते हैं? ऐसा मुझे नहीं पता, लेकिन आप बताइएगा। मैं लेकिन मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ कि जितने मुस्लिम पत्रकार हैं वो अपने समाज का हित नहीं साध रहे हैं, वो अपनी नौकरी बचा रहे हैं। ठीक उसी तरह से जिस तरह से S C S T O B C के जो नेता हैं बीजेपी आरएसएस में, वो अपना हित साध रहे हैं, समाज और देश का हित उनके लिए महत्वपूर्ण नहीं है। ये मेरी राय है, आप लोग की क्या राय है? आप इससे सहमत हैं, असहमत हैं? अगर आप असहमत हैं तो हमें कमेंट करके बताइए, सहमत हैं तो Millat Times, the live TV, Dhakad Khabar, Raza Sharafi, the Nation, इन तमाम चैनलों को मजबूत कीजिए, क्योंकि यहाँ आपके बच्चे जो हैं वो रिपोर्टिंग कर रहे हैं, आपके हक अधिकार के लिए लड़ रहे हैं। और मुस्लिम समाज को भी अपने रोजी रोटी, आप कलेक्टर डीएमएसपी जब तक नहीं बनेंगे आप पर अत्याचार नहीं रुकेगा। अब बात कुछ बड़ी खबरों की, ये तस्वीर देखिए यूपी की है, जहां लगातार बच्चों की मौत हो रही है, इलाज के लिए बच्चे तड़प रहे हैं। विज्ञापन से अलग यूपी की सच्चाई और बदहाली, नाती को गोद में लेकर आंसू बहाता रहा वृद्ध, दो घंटे बाद मृत घोषित। ये, ये, ये खबर है, ये फिरोजाबाद की खबर है। फिरोजाबाद में बहुत स्थिति है। ये वीडियो भी फिरोजाबाद से स्क्रीनशॉट दिखाइए कि घर में बच्चे बीमार हैं। ये स्क्रीनशॉट देखिए, एक महिला गाड़ी के नीचे बैठ जा रही है फिरोजाबाद में कि आप इलाज कीजिए। तो बहुत बुरी स्थिति है फिरोजाबाद जिले की। और ये तस्वीरें दिखा रहा हूं आपको। और ये देखिए, हाथरस रेप हत्या केस में एक साल हो गए हैं, लेकिन अब तक आरोपियों का पता नहीं। ये भी यूपी की खबर है। YOGI जी इस पर भी ध्यान दीजिए, जहर घोलने से फुर्सत नहीं मिल रही है। ये, ये, ये भी यूपी की खबर है, जहां लोग अपने अपने मासूमों को गोद में उठाए हैं। एम्बुलेंस ट्रॉमा से किशोरी को लौटाया, एम्बुलेंस ना मिली तो कंधे पर ले गया, एम्बुलेंस वहां सर रहा है। मगर गाय के लिए एम्बुलेंस की बात हो रही थी, कहाँ आदमी के लिए एम्बुलेंस नहीं है। पेड़ से टांग कर सलाइन किया जा रहा है, तख्ते पर बिछा कर। ये तस्वीरें देखिए, रुलाने वाली है सारी। और देखिए पुलिस को किस काम पर लगा दिया गया है कि टॉयलेट कोई ना जाए खुले में और जानवर न छोड़े।
वहीं प्रशांत कनौजिया ने एक खबर शेयर किया है जो मैं आपको बता रहा हूं। लखनऊ के सरकारी स्कूलों में नहीं मिल रहा मिड डे मील, 24 अगस्त से खुले स्कूल, 19 दिन बाद भी मिड डे मील बंद। रोज 9 बजे बाद स्कूल पहुंच रही महिला शिक्षक, लखनऊ के माल बेसिक स्कूल रानीपाड़ा का मामला। तो मिड डे मील तक नहीं मिल रहा है। और all student should follow the Tamil Nadu, all state. Tamil Nadu ने अपने आप को नीट से अलग कर लिया है, वहाँ के लोगों का अब दाखिला जो है वो उस पर होगा। डियर कंज्यूमर कोर्ट, और ये बीजेपी के कांग्रेस का एक विधायक जो पहले बीजेपी में चला गया था, उसने आरोप लगाया है कि वो कि वो जो उनको पैसे देने का ऑफर हुआ था, लेकिन उन्होंने कहा था कि सबका साथ। तो ये तमाम बड़ी खबरें थी, लेकिन सबसे ज़्यादा यूपी की बुरी हालत है और इसलिए लोग वहाँ एक ट्वीट कर रहे हैं, यूपी में अगर ये हालत है तो उसकी वजह क्या है, वो लोगों ने ट्वीट किया है कि किस तरह से इस देश में जो तमाम राज्य हैं, जो सोचिए तमिलनाडु के छात्रों को नीट से मिली मुक्ति, बारहवें के नंबर पर हो जाएगा मेडिकल में दाखिला। तो ये तमाम खबरें मैं आपको बता रहा हूँ। मथुरा के मंदिर में पैंतीस सौ रुपये में सजने वाले फूल तीन करोड़ में खरीदे, बारह पर केस दर्ज। अरे जो भगवान को नहीं छोड़ते हैं ना, वो किसको छोड़ेंगे। मध्य प्रदेश के छात्र के साथ अलग ही खेल हो रहा है। अब इंजीनियरिंग के छात्र रामायण, महाभारत और रामचरितमानस पढ़ेंगे। ये टूल किट है ताकि बीजेपी को वोट मिलता रहे। और इसीलिए लोग कह रहे हैं कि गुजरात का बच्चा बिजनेस एमबीए करता है, बिहार का बच्चा यूपीएससी और नौकरी की तैयारी करता है, दक्षिण भारत के बच्चे मेडिकल आईआईटी आईआईएम में जाते हैं, और यूपी के बच्चे जो हैं वो वो भंडारा आयोग, पन्ना पन्ना प, प, पन्ना प्रमुख, मतलब वो शानदार ट्वीट है जो मैं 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 अभी पढ़ नहीं पा रहा हूँ। मैं कोशिश करूँगा कि उसे पढ़ के बताऊँ, लेकिन मैं बार बार कह रहा हूँ कि इस तरह के चीज़ों से आपको बचना पड़ेगा। और social media ही सच्चा मीडिया है, social media ही bahujanmedia है। आपको सोचना पड़ेगा किस तरह से हो रहा है। और आ, मैंने फिर कहा है, इस देश में लगातार लगातार आपको समझना पड़ेगा कि आपको किस तरह से रोजी रोटी की खबरों से बेदखल किया जा रहा है और आपको सिर्फ और सिर्फ भरमाया जा रहा है। तो ये कुछ बड़ी खबरें थी जो आपको मीडिया नहीं दिखाएगी। मैं इसलिए बार बार कहता हूँ कि social media ही सच्चा मीडिया है, social media ही bahujanmedia है, और आप देखते रहिए। और भाई की मृत्यु पर मृत्यु भोज नहीं, गांव में खोलेंगे पुस्तकालय। तो बहुजन जो है वो लगातार समाज को पे बैक टू सोसाइटी कर रहे हैं। आप अपनी प्रतिक्रिया भी जरूर दीजिए। शुक्रिया।
नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।